हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IAS हिंदी नमस्कार, Study IQ IAS हिंदी में आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है, मेरा नाम है विरत दुबे दोस्तों, आज एक विशय पर हम चर्चा करने के लोपस्तित हैं, आज नौमी का दिन है, और आज हम बात करने वाले हैं शाक्त पंत पर, शाक्त पंत के अलावा हम 64 योगिनी मंदिर पर भी चर्चा करेंगे, थोड़ा सा विस्तरिच चर्चा हो सकती है, मैं आपको इस चर्च इंपोर्टेंट है, और साथी साथ इसमें आपको प्रिवियसली, मतलब 2021 में शायद इस पर्टिकुलर टॉपिक पर, 64 योगिनी मंदिर पर एक प्रशन भी पूछा गया था, जो मैं आपको लेक्चर के अंत में आपसे डिसकेशन भी करूँगा इसके ओपर, लेकिन ये इंपोर्टेंट है, प्रारंभिक परिक्षा में और मुखे परिक्षा में कला एवं संस्कृति की दृष्टिकॉर्ण से तो जब आप कला एवं संस्कृति की दृष्टिकॉर्ण से इसको पढ़ें, तो इसके उदभव के बारे में, इसके विकास के बारे में, इसके कौन-कौन से शाखाएं हैं, इनके बारे में, किस काल में इसका सरवाधिक प्रभाव पड़ा, विकास हुआ, इन सब एंगल्स पर हमको चर्चा करनी होगी, और आशा करेंगे कि आप सब लोग इसे पूरे शुरू से ले करके अंततक देखेंगे, तो सभी लोग इसको बहुत ही बहतरीन तरीके से देखिएगा, अंततक देखिएगा, शेयर कीजिएगा, आपके अपने जो विचार हैं, वो हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में दिखाई रहेंगे, तो बहुत अच्छे लगेंगे, चले शुरुवात करते हैं, आज केस लेक्चर की, और शाक्त पंत के बारे में देखते हैं, ध्यान से इसको सुनिएगा, आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी जानकारी दे देता हूँ, 2026 का जो चुरिएगा, और 2027 की जो लोग त्यारी कर रहे हैं, 2027 के लिए भी उनके पास में बैचे उपलब्द हैं, P2I का लॉंग टम बैच जो है, वो 2027 का उपलब्द है, तो 2027 का P2I लॉंग टम बैच, 2026 का भी बैच आप ले सकते हैं, 2025 का फास्ट एक बैच, इनमें से कोई भ 1000 रुपए आपको पुरिसकार राशी के तोर पर मिलेंगे, प्रिलिम्स क्वालिफाई करते हैं, तो आपकी फी जो है, वो क्या हो जाएगी, रिफंड हो जाएगी, तो चलिए इन सब चीजों को आप जानें, जानी अच्छी तरीके से जुड़िए इस बैच में अपने टा अब देखें, शाक्तवाद की मैं बात कर रहा हूँ, तो आप इसे शाक्तवाद कह लीजे, या शक्ति वाद कह लीजे, एकी बात है, शाक्त या शक्ति अलग-अलग चीज़े नहीं है, एक ही चीज़े, इन पर हम चर्चा जिस पर हम करना शुरू कर रहे हैं वास्तविक रूप में अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले हमारा जो भारती इतिहास है वो जब शुरू होता है तो भारती इतिहास में आप सबसे पहले जो पढ़ते हैं वो है सिंधु घाटी सभिता है न हम सबसे पहले सिंदुगाटी सभिता के बारे में पढ़ाई करना शुरू कर रहे होते हैं सिंदुगाटी सभिता के बाद हम वैदिक काल पढ़ते हैं और वैदिक काल के बाद धार्मिक आंदूलन होते हैं इसमें खास तोर से हम जैन धर्म और बौध धर्म के बारे में पढ़ रहे होते हैं तो रिलीजियसली अगर हम देखें तो वैदिक जैनिजम और बुद्धिजम ये तीन continuous chapters हमको मिलते हैं पढ़ने के लिए और इनमें कुछ विशेश परंपराएं हमको पढ़ने को मिलती है परंपराएं जो धार्मिक परंपराएं धार्मिक विशेश धार्मिक परंपराएं हमको इस दोरान पढ़ने को मिलती है इसमें खास बात यह है कि जब वैदिक से जैनिजम बुद्धिजम की तरब जाते हैं तो वैदिक के प्रयोग और अनुप्रयोग जो है वो काफी हद तक कम हो जाते हैं और जैनिजम और बुद्धिजम की जो धार्मिक परंपराइं हैं और जो उनकी प्रैक्टिसेज हैं वो आगे आनी शुरू होती हैं तो ये कुछ, मतलब जैन भी और बहुत भी अपने आप में मुक्ती के मार्ग के, मुक्ती प्राप्त करने के संप्रदायों में से एक है, मुक्ति प्राप्त करने के संप्रदायों में आगे कुछ और संप्रदाय भी हुए जैसे शैव संप्रदाय जैसे वैशनव संप्रदाय उसी प्रकार से मुक्ति के मार्ग में आगे बढ़ते हुए कुछ नए संपरदायों का उद्भा हुआ, उनमें आप शाक्त संपरदाय भी पढ़ते हैं, शाक्त संपरदाय, और तकरीबन हर एक संपरदाय के कुछ उप संपरदाय भी हैं, जैसे मान लेते हैं कि शैव संपरदाय में एक भैरव संपरदाय है, तो भैरव संपरदाय जो है वो भैरवी संपरदाय जो है वो शैव संपरदाय का एक उप संपरदाय एक्जाम्पल के तौर पर आज हमारा विशय जो है वो यहां नहीं है इस पर नहीं है इसलिए हम फोकस इस पर कर रहे हैं आपको connect हुआ होगा कि actually ये religious cult है एक परकार का यानि religious संपरदाय है एक परकार का जो आपको यहां पर देखने को मिलेगा इन सभी संपरदायों में लोग मुक्ति के मारगों को खोजते हैं और किसी एक पत्थ या पंथ को मानते हुए मुक्ति की तरफ बढ़ते हैं ठीक है आगे की और उनको यह एक बेसिक फिनोमेना है और हर एक संपरदाय में व्यक्ति अपने देवी या फिर देवताओं को अपने मुक्ति के मारग का सर्वोच पत्थ प्रदर्शक मानता है रक्षक मानता है सहायक मानता है तो जो शाक्त पंथ है शाक्त पंथ में शाक्त जो है वो एक प्रकार से देवी पंथ है ठीक है यानि देवियों की उपासना का एक संपरदाए है हिंदू धर्म का एक संपरदाए है ये जो देवी पूजा के पंथ के तौर पर जाना जाता है और जब हम देवी की बात करते हैं देवी मतलब जैसे देवता तो देवता का स्त्रिलिंग देवी देवी का अर्थ यहां पर दिव्यता से है माता ऐसी, स्त्री ऐसी जो दिव्य है विशिष्ट शक्तियां हैं उसके पास में शक्ति तो देवी का एक रूप है शाक्त शाक्त में जो शक्ति शब्दारा है वो कहीं न कहीं पर्याय कर रहा है उस माता को जिसको हम देवी कह रहे हैं तो देवी का पर्याय यहां पर शक्ती है और शक्ती के अर्थ जब हम निकालते हैं तो शक्ती के अर्थ हैं बल, ताकत, सामर्थ आप समझ रहे हैं इस सब चीजों को हम लोग शक्ती के तौर पर जानते हैं सब जानते हैं, सब को मालू है, तो कहीं न कहीं, जो शक्ति है, वो मा के रूप में, पोटेंशल जो है, या फिर किसी प्रकार की, जो ताकत है, उन सब चीजों को रिप्रेजेंट करती हुई नज़र आती है, महिला देवी के तौर पर है वो, माता देवी के तौर पर है वो, मतलब स्त्री रूप है, देवताओं का स्त्री रूप, अब इस देवी की हम पूजा करते हैं, इस शक्ति की हम पूजा करते हैं, और शक्ति की पूजा कई सारे रूपों में होती है, बहुत सारे रूप में आपने देखा, अभी वर्तमान सहय में नवदुर्गा का आप लोग की पूझा कर रहे हैं तो देवी या शक्ती के नौ रूपों की हमल अलग पूझा कर रहे हैं देवी या शक्ती के नौ रूपों की आप पूझा करते हुए नजर आते हैं का अब बहुत सारे रूप अब हर एक व्यक्ति हपने अपने हिसाब से अब अब उनकी जैसे आप लोगों में दूर ब्रुप की पूजा कर रहे हैं तो दुरगा रूप की पूजा कर रहे हैं दुर्गा रूप जो है वो दुस्ट निवारनी माता के तौर पर है दुस्ट निवारन कर दुस्टों का संहार करती है दुर्गा दुस्ट विनाशनी है काली की पूजा करते हैं आप काली का जो माता काली जो है उनका भयानक रूप देखते हैं वो भी दुस्टों के संहारक के तौर पर है और एक स्वरूप आपको पालन पोशन करने वाले स्वरूप में पारवती का भी देखने को मिलता है पार्वती का स्वरूप आपको एक देखने को मिलता है पार्वती स्वरूप ये लालन पालन करने के लिए पालन पोशन करने के लिए बड़े मात्रत्त भाव से इसी तरीके से संसाधनों की पूर्ती के लिए आप देखते हैं कि आप लक्षमी की उपासना करते हैं धन की देवी के तौर पर, विद्या, कला, ज्यान, विज्यान, संगीत, इन सब के तौर पर आप वागदेवी की पूजा करते हैं, वागदेवी की पूजा करते हैं, सरस्वती आप जिने कहते हैं, इन्हें श्री के तौर पर आप जानते हैं, तो श्री, वाग, पार्वती, का जाली दुरगा ऐसे कई सारे रूप हैं जिनको आप पूजते हैं उसी प्रकार से जैसे आप अलग-अलग रूप में अलग जैसे वेशनो संपरदाय में देखिए आप विश्णू की पूजा करते हैं सक्षाद क्रिष्ण की पूजा करते हैं तो ऐसे विश्णू के पूजा करता है और शक्ति के जो अन्याई है followers जो हैं वही शाक्त कहलाते हैं तो शाक्त शक्ति स्वरूप की पूजा करने वाले लोगों का समू है तो और आपको यह समझ में आगए कि शाक्तवाद क्या है है थें टॉपिक बहुत ही व्यापक है और मैं बहुत मतलब सद करके कि आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं उसका कारण यह है कि किसी भी एक टॉपिक में अगर हम चले जाएंगे जैसे अगर हम इसमें जरा सभी वैशनवाद में चले जाएंगे तो अपने आप एक घंटे का टॉपिक अपने आप बढ़ जाएगा और शक्तिवाद अपने अलग से एक आपके सामने केस्टडी ले आऊंगा और आपको बताने का प्रयास करोंगा परन्तु अभी आप अगर आपको यह लग रहा है कि सर इस चीज को अधूरा बता रहे हैं तो इसके पीछे तरक मैं आपको यही दे रहा हूं तरक यही है कि इसको यहाँ पर कंप्ली वाद जो है उसकी उत्पत्ति के बारे में हम क्या जानते हैं उसको आये समझने का प्रयास करते हैं इतना आपको समझ में आ गया मोटे मोटे तौर पर कि शक्ति का मतलब देवी और देवी का मतलब यह हो गया कि देवी स्वरूप शक्ति में जो है अब जब भी हम उत्पत् से जनरली प्राचीन समय में प्राचीन समय के कभी भी कोई भी साक्षाप ढोड़ने चलोगे तो आपको या तो चित्र के तौर पर देखने को मिल जाएगा कहीं पर कोई चित्र हो प्राचीन है ना कहीं पर कोई प्राचीन चित्र हो या फिर कोई मूर्ती इत्यादी हो जो हम बात करते हैं, तो प्राचीन, चित्र या मूर्ती त्यादी ही हम अपने संदर्ब में आपर ले सकते हैं। ऐसे में आधुनिक प्रियाग राज जो है, वर्तमान में प्रियाग राज जिसे थोड़े समय पहले अलहाबाद कहते थे और पहले प्रियाग के नाम से जानते थे, उस प्रियाग राज में बहुत पुरानी एक देवी की मूर्ती मिली है, जो आप कुछ यहाँ पर देख सकते यह जो मूर्ती आप देख रहे हैं, अगर आप देखेंगे तो आपको दिख रहा होगा, और यहीं पर आपका यह जो जगा है, यह जो जगा है, यह जो जगा है कौन सी है, यह आपकी प्रियाग जगा है, तो इस प्रियाग में यह जो मूर्ती मिली है, यह मूर्ती काफी प करीबन इतनी पुरानी है कि आप इसे पाशान कालीन मूर्ती के तौर पर भी लोग कई सारे लोग देखते हैं। उच्छ पुरा पाशान काल जो है उससे मेल जोल खाती हुई है। देवी के लिए आपने कई सारे तंत्र विधी सुने होंगे या आप उसकी पूजापाठ हो सकता है करते भी हो स्वैम भी जैसे आप लोगों ने और वो तंत्र जो है किसी न किसी यंत्र पर आधारित होते हैं। तंत्र किसी न किसी यंत्र पर जैसे लक्षमी के लिए आप दे उसमें भी अगर आप देखोगे न ट्रेंगुलर शेप के बहुत सारे इस तरीके के वो बने रहते हैं उसमें तमाम सारी रचनाय बनी रहती हैं त्रिभुज के आकार की और ये भी अति प्राचीन तरीके के ट्रेंगुलर शेप के इस तरीके की चीजें मिलना जो ये इंगित करता है कि शायद तांत्रिक विधियों का प्रयोग करा जाता था और संभवता इसको भी लोग शाक्त पूजा या शक्ति पूजा से जोडते हैं यह संभावनाओं में है इसमें कोई दोराएं नहीं है अगर हम चित्र की बात करें तो वर्तमान सहे में आंध्रप्रदेश में आंध्रप्रदेश के पूरवी तटों के पास जो है कुछ प्राचीन समय के चित्र जो हैं वो मिले हैं जिसमें देवियों की चित्र निर्मित हैं तो प्राचीन चित्र प्राचीन मूर्तिकला मूर्तियां मिलना ये रिप्रेजेंट करता है कि केवल हम ये ना माने देखे ज इसका मतलब भी नहीं कि हिंदुजम में शक्ति पूजा भी वहीं से शुरू हो रही हूँ तो अगर हम उत्पत्ती में चलें तो काफी प्राचीन समय से देखने को मिलती है वास्त्विक रूप में पूरता प्रमारित नहीं है ऐसा माना चाहता है कि हो सकता है कैसा रहा हो ऐसा एसा अरलक सकता है उत्तर प्रदेश में मिर्जापूर इलाके में चले जाए इलाहबाद के थोड़ा सा आगे ही वहाँ पर भी बहुत सारे पुराने आपको प्राचीन साक्षे ऐसे मिल जाएंगे जो आपको लगेगा कि इसमें भी लोग देवी उपासना शायद उस समय के थे और वो भी करीब पांच-छे हजार साल पुराने हैं उनके भी साक्षे मेहरगड की बात कर लीजे तो मेहरगड जो बलूचिस्तान में है पाकिस्तान में वहाँ पर भी लगबग पांसजार पांस सो इसा पूर्व छोटी महिलाओं की मूर्तियां बरामत की गई हैं अग लेवियों की मूर्तियां यह मेहरगड से मेहरगड से मूर्तियां धाएं हैं जाधा तर चक्छो बा quiénमेहरगड यह लोकेशन अप मेहरगड में देख रहे हैं भारत का पश्च मijnलत।र पारत तो वहाँ पर 5,000 साल पुरानी छोटी-छोटी महिलाओं की मूर्तियां जो हैं वो मिल रही है बरामद हुई है इन मूर्तियों को इन मूर्तियों के जब समय का पता लगाया जाता है तो कुछ लोग इसे नवपाशानकाल के आसपास का मानते है नियो लिथिकेज जिसको हम कहते हैं वहाँ के आसपास का मानते है थोड़ा सा आप और आगे बढ़ जाईए तो आपको सिंदुगाटी सभ्यता में बहुत सारी देवियों की पूजा करते हुए देवियों के मूर्तियां जो है आपको देखने को मिलेंगी और सिंदुगाटी सभ्यता में तो इंडस्वेली सिविलाइजेशन में तो मैक्सिमम घरों में आपको महिलाओं की मूर्तियां देखने को मिलेंगी और आपने खुब पढ़ा होगा कि मात्र देवी की उपासना करते थे वो लोग मात्री देवी की उपासना तो मैं आपसे यही कह रहा हूँ कि जब हम देवी की उपासना को शक्ती की पूजा से जोड़ते हैं तो शाक्तिजम के साक्ष हमको इंडस्वेली सिविलाजेशन और उसके पहले के भी देखने को मिलते हैं, बट वो सब चीज़ें अभी रिसर्च के अंदर हैं, उनकी वास्तविकता का पता तब लगेगा जब वास्तविक तोर में उस सभिता के बारे में ठीक ठीक जानकरे मिल तो ये मात्र देवी की उपासना के लिए हमको यहाँ पर मूर्तियां देखने को मिलती हैं, लगातार बहुत सारी मूर्तियां आप देख सकते हैं, और इन मूर्तियों में आप ज्यादा तर देखिए, कई सारी ऐसी मूर्तियां हैं, आपने इंडस्वेली सिविलाजेशन के स्वाय में देखा होगा कि कई सारी मूर्तियों में उरवर्ता की देवी के तौर पर प्रजनन की देवी के तौर पर आपको इनके रिलेशन्स जो है वो देखने को मिल जाते तकरीबन जब लगभग लगभग रिलेशन्स आपको इस तरीके की देखने को मिल जाते हैं प्रजनन की देवी के तौर पर कहीं पर वर्णन है कहीं पर देख सकते हैं भारत में शक्ति पूजा में और भारत में अगर आप देखेंगे की देवी और देवता की उपासना में दो प्रतिकात्मक उपासना के बिंदू देखने को मिलते हैं एक लिंग पूजा के तौर पर और एक योनी पूजा के तौर पर तो शिव लिंग के प् देखते हैं, तो ऐसी मूर्तियों में आपको तमाम जगहों पर यह similarity इस तरीके की देखने को मिल जाएगी, कई जगहों पर आपको इस तरीके की similarities जो है, वो देखने को मिल जाएगी, तो आपको इसमें कोई परिशान होने की बात इस तरीके की है नहीं, कि यह कोई नई चीज यह natin यह कोई नए चीज नहीं है yeah यह कोई नए चीज नहीं तो कहने का मतलब है अब अच्छा कि सारे लोग यह भी मानते हैं कि शायद बली देने के लिए इस मूर्ति को रखा जाता था और उनके कई मतलब उपयोग हो सकते हैं और शायद उस बली के उपयोग को हम इस प्रकार से भी देख सकते हैं तो ये आपको Indus Valley Civilization में भी देखने को मिल जाएगा सिंदुगाटी सब्विता में भी इस तरीके की चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगे तो अगर हम उधभाव और विकास देख रहे हैं तो पाशान काल से ले करके आप इंडस वैली सिविलैशन तक तो इस तरीके के प्रमाण जो है वो देखते रहते हो प्रतक्षता जो चीजें आपको देखने को मिलती है लेकिन जब हम थोड़ा और आगे बढ़ेंगे जब हम थोड़ा और आगे की और जाएंगे जब हम और थोड़ा आगे की और मूव करेंगे तो कुछ प्रमाण हमको और देखने को मिलेंगे उनके उपर भी हम चर्चा करेंगे तो जैसे वो वैदिक काल में मिलेंगे, वो वैदिक काल में जब हम लोग जा रहे होंगे, तब हम लोग को वैदिक काल में वो सारी चीज़ें मिल रहे होंगी, लेकिन अब वैदिक काल में, वैदिक काल में किस तरीके की चीज़ें हैं, आईए जरा उसको भी समझते हैं, इसम प्रक्तवाद के पीछे philosophy क्या है किस प्रकार की philosophy काम करती है उस philosophy के उपर हमारी थोड़ी सी चरचा रहे और इसमें हम आगे के development जो हैं वो भी देख पाएंगे तो देखिए सबसे पहले तो अगर आप देखोगे तो इसकी वास्त यह तो मैंने वैदिक काल से पहले की चीज़ और और पहले भी चीज़ें हैं पर वहां की true philosophies तो हमें पता नहीं उसके true philosophies के साक्ष नहीं पता है पर हम वहां पे अंदाजा लगा पाते हैं यहां पे थोड़ा हम ज्यादा पुष्टी हो पाती है हमारे philosophy की जैसे वैदिक युक की बात करें तो वैदिक काल जो की 1500 से 1500 से 600 इसा पूर्व के आसपास आपको देखने को मिलता है इसमें अगर आप देखोगे तो इसके दार्शनिक विकास की शुरुवात हमको यहां वैदिक युक से देखने को मिल जाएगी वैदिक काल से देखने को मिल जाएगी क्यों? क्योंकि वेदों में शक्ति के बारे में वरणन किया गया है शक्ति या देवी जो है उनका वरणन हमको देखने को मिलता है कुछ देवियों के नाम आपको वेदों में देखने को मिल जाएगे सौबाविक सी बात है कि उनका उनके सिधियां उनके प्रयोग उपियोग उनके महात्मे वो सारी चीजें आपको यहाँ पर पढ़ने को मिल जाएंगी देखने को मिल जाएंगी तो वैदिक युग में शुरुवाती चरण है शक्ति का यानि उसमें भी अगर आप देखोगे न तो शक्ति का महात्में बहुत जादा नहीं होगा जैसे हम जब देवताओं की बात करेंगे तो देवता में पुरुष और इस्त्री रूप जो है जिसको हम देवी कह रहे हैं इनकी संख्या कम होगी इनकी संख्या अधिक और इनके महत्व अधिक होंगे पर होंगे ऐसा नहीं के नहीं होंगे हैं उसमें हैं ठीके अब हम और आगे पढ़ें तो इस वैदिक युग के बाद जब डेवलेप्मेंट की तरफ हम जब पढ़ते हैं तो विकास का जो काल ब तो इसमें शक्ति की उपासना और ज्यादा हमको अच्छे से देखने को मिलती है, वो और ज्यादा कैसे देखने को मिलती है, उस पर भी हम discussion करेंगे, लेकिन अभी पहला step आप वैदिक यूग में देखोगे, फिर दूसरा step आप महा काव्यकाल में देखोगे, महा काव्यकाल वही जिसमें महाभारत और रामायन महाभारत और जो रामायन है उनके बारे में आप पढ़ते हैं तो महाभारत और रामायन वाला जो epic वाला जो era है वो third stage आपका जो जिसमें शाक्तिजम जो है वो सबसे most developed stage वे पहुँचा चरम पर जब पहुँचा तो वो stage यहाँ पर शक्ति की बहुत ज़ादा पूजा होने लगी उसकी मानिता बहुत ज़ादा होने लगी तो वो आपका गुप्तकाल कहलाता है और ये गुप्तकाल आप देख सकते हैं 300 से 720 के आसपास आपको देखने को मिलेगा तो इस दोरान आपको शक्तिजम जो है वो सबसे चरम पर देखने को मिलेगा सबसे उपर देखने को मिलेगा और इसके बाद अगर आप देखोगे तो लगातार जो है लगातार इसके बाद इसके बाद से ले करके आज तक आप शक्तिजम को प्रॉपरली उसकी उनमें पूजा करते हैं, आप आस्था रखते हैं, प्रॉपरली डवलेप्ट है वो, है ना, तो ये आपको एक करम देखने को मिलेगा, वैदिक यूग, वैदिक यूग से शुरू होता है, वहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पॉइंट शुरू होते हैं, यहाँ पर आपको जो ये शक्ति और देवी वाली जो मैंने बात बताई है, उसकी वैदिक यूग से शुरूबात होते हुए, देखने को मिलती है, वैदिक यूग में समाज कैसा है, वैदिक यूग में समाज जो है, वो पुरुष प्रधान है, लेकिन अगर हम वैदिक में महिलाओं की दर्शा थोड़ी जादा बिगड़ गई, तो वैदिक यूग जो है, वो कैसा है, पुरुष प्रधान है, लेकिन महिलाओं का इस्थान वहाँ पर है, ऐसा नहीं कि नहीं है, यानि कि female deities जो हैं, महिला देवी जो हैं, वो उबस्थित हैं, वही चीज मैंने जैसे देवताओं की पत्नी के रूप में, या अरधांगनी के रूप में, ऐसा कई बार देखने को मिलता है, अधीनस्थ देवी देवताओं के तौर पर हमको इस्थान देखने को मिलता है, इसलिए यहाँ पर मैंने बताया कि जब यहाँ पर उत्पत्ती हो रही है, तो वो ये उत्पत्ती है, इसमें बहुत ज़रा व्यापक्ता नहीं मिलेगी, इसके बाद जो अधीनस्त है, वो स्वतंत्र और अधीनस्त दोनों सवरूप में आपको दिखाई देगी, और फिर स्वतंत्र रूप में आपको देखने, गुप्त काल में एकदम स्वतंत और पर आपको देखने को मिल जाती, तबी आज की डेट में हम जब नवरात्री की पूजा कर रहे हैं, आज की डेट में जब हम नवरात्री मना रहे हैं, आज नवा दिन है, कल विजिया दश्मी है, है ना, कल हम लोग विजिया दश्मी मनाएंगे, वो दशैरा एक अलग तिवार है, वो मना पूजह यह यह रही है तो वोधिक्यूजश्य के रूपि पत्मी के रूप में रूप में आपको बता रहा हूँ कि यह जो चीज है यह गुप्तकाल से थोड़ी ज्यादा पड़ गी ठीके ना यह पोइंट्स आपको समझ में तो वैदिक यूग में तो इस तरीके के development है अगर हम पुराने स्वाय में थोड़ा सा देखें तो वहाँ पर द्रविण धर्म के जो लोग है द्रविण धर्म या सिंदुगाटी सबिता में देवी अदिती का नाम वहाँ पर लोग लेते हैं और अदिती का नाम आपको वैदिक काल में भी देखने को मिलेगा और अदिती के बड़ी खास importance है मतलब बड़ी खास जगह है अदिती की अब अदिती के साथ साथ अन्य देवीयों के भी नाम मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिए हैं जो वैदों में आपको देखने को मिल जाएंगे रिगवेद में खास तोर से देखने को मिल जाएंगे रिगवेद में यह कुछ नाम है जो importantly आपको देवीयों के तोर पर दिखाई देते हैं जैसे अदिती जो हैं ये देवताओं की माता के तौर पर देवताओं की माता के तौर पर इनको दिखाया गया है, इसके अलावा इनके पृति मानिता ये भी रखी जाती है, कि अदिती मतलब सीमा रहीत, असीम, अनंत, तो First Goddess of Infinity के तौर पर अगर दिखा जाए, तो अदिती के तो और पर जाना जाता है, तो अदिती का भी महात्यों बहुत ज्यादा है, अदिती की भी इंपोर्टेंस बहुत ज्यादा है, तो ये बात हो गई अदिती के लिए, आरण्यानी ये वन की देवी है, आर्यानी प्रेम और उर्वर्ता की देवी है, अपसरा, सुंदर्ता, शाल संत जिंता और आकर्शन की देवी पुरतिवी इनका भी मानसमान बहुत है यह एक नदी के तौर पर जाना जाती है और और शरश्वति अ सरस्वती सभिता का नाम वहां पर दिया गया है तो सरस्वती नदी की देवी के तौर पर थी बाद में विद्या की देवी और वाक देवी के तौर पर इनको जाना जाना शुरू कर दिया गया उशा का भी बहुत इंपोर्टेंट योगदान है भोर की देवी के तौर पर इनक कई जो है आपको जो वेदों के अंतिम भाग है जिनको हम वेदान्त कहते हैं है ना वेदों के जो अंतिम भाग है वेदान्त उसमें देखने को मिलेंगे उपनिशद की अगर हम बात करें, वेदान्त या उपनिशद, ये क्या है, वेदों के अंतिम भागें, उपनिशद, उपनिशद का मतलब क्या है, उपनिशद, निशद मतलब पास में बैटना, उप मतलब पास में, निशद मतलब स्थान गरण करना, तो पास में स्थान करना, गुरू के समीब बैट करके स्थान गयन करने की अवस्था को उपनिशद कायता है, और उपनिशदों में उपनिशदों की संख्या को लेकर के बहुत सारे तथे हैं, कई सारे लोग ऐसा मानते हैं कि मोटे मोटे तोर पर तक्रीबन तक्रीबन 200 के आसपास उपनिशद हैं, जो मुख्य उपनिशद लिखे रहते हैं, कई जगों पर 13 मुख्य उपनिशद लिखे रहते हैं, तो यह 13 मुख्य उपनिशद जो हैं, वो यहाँ पर लिखे हैं, आप देख सकते हैं, अब उपनिशद में शक्ती का क्या स्थान है, क्या उपनिशद में भी कोई रिफ्रेंसिस उसमें भी 108 की मानेता जादा है उसमें भी तेरह की मानेता जादा है तो जוכ 108 उपनिशद लिस्ट जो है, सूची जो है, वो आपका मुक्तिका उपनिशद या मुक्तिकोप निशद में देखने को मिलती है, मुक्तिकोप निशद जो है, वो 108 उपनिशदों की एक लिस्ट जो है, वो देता है, पूरी की पूरी, और वो जो ये लिस्ट देता है, 108 उपनिशदों की, उ इसमें से देखिए 13 जो हैं मुख्य उपनिशद हें 21 उपनिशद समान्ने विदान्ट बिदांत के 18 उपनिशद सन्यास है 14 वैश्नौ के estouda उपनिशद शैव है और 20 उपनिशद योग है इसी में जो हैं उपनिशद कौन से तो आप उसको देखिए तकरीबन आप इसको इस तरीके से देख सकते हैं यह आठ जो उपनिशद शाक्त के हैं वो कौन कौन से हैं एक है सीता उपनिशद हर उपनिशद किसी वेद से रिलेटेड एक जैसे एक सीता उपनिशद जो है वो अथरो वेद से रिलेटेड एक त्रिपुरा तापनी अन्पुर्णा उपनिशद ये भी अथरवेद का है देवी उपनिशद ये भी अथरवेद का है त्रिपुरा ये रिगवेद का है भावना ये अथरवेद का है स्वभाग्य लक्ष्मी यह रिगवेद का उपनिशद है सरस्वती रहस से यह आप लोगों ने जो यजुर्वेद है दो प्रकार के यजुर्वेद पढ़े होंगे एक क्रिश्न यजुर्वेद है क्रिश्न यजुरवेद तो ये क्रिश्न यजुरवेद का पार्ट है नाद व्रहस्प बहवर्ची ये जो है आपका रिगवेद का उपनिशद है तो ये आठ उपनिशद जो है ये शाक्त उपनिशद के तौर पर आते हैं जो मुक्तिका उपनिशद के अंतरकत लिस्टेड हैं जिनमें 108 उपनिशदों की पूरी सूची प्रदान करी गई, पूरी लिस्ट प्रदान करी गई, तो यहाँ पर भी एक सुरोत आपको शाक्तवाद का शाक्तिजम का आपको देखने को मिलता है, बीजन मैंने महाकाववी की बात करी थी बढ़ी तो महाकाववी काल जो इसा पूरी लिगिया, इसवी है ये बटा, ठीके इसवी के आसपास गरे तो दो प्रकार के महाकाववी है, एक है महाभारत और एक है रामायण, रामायण में और महाभारत में, दोनों में शक्ति के उपासना है, दोनों में शक्ति केंद्रित काववे है यह, ऐसा नहीं कि शक्ति केंद्रित काववे नहीं है, जैसे एक महाभारत में आप देखेंगे, तो महाभारत में आपको इसमें दुरगा, श्री और अंबिका, दुर जो की लक्षमी है और दुरगात जो की दुस्टों का निवारण करती हैं, इनके इनसे रिलेटेड कई प्रकार की कथा हैं आपको महावारत में देखने को मिल जाएंगी, इसी प्रकार से आप रामायन में देखेंगे, तो रामायन में माता सीता, रामायन में भगवान राम ज उसमें बताया गया है शिलप्पा दिकारम में कि किस प्रकार से दक्षण में भी देवी पंथ जो है वो जाता है इसी दौरान भारत भारत के दक्षण तम हिस्से में शक्तिवाद का प्रचार जो है इसके अलावा आप देखेंगे पुरान ये बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स हैं जो आपको आगे के डेवलेप्मेंट के बारे में बताते हैं और जेनरली जो पुरान है यह गुप्तकाल से बिलॉंग करते हैं यहां पर इनका डेवलेप्मेंट थोड़ा ज्यादा हुआ है इस जैसे मारकंडे पुरान की बात देखिए मारकंडे बहुत ही फेमस पुरान है लगबग चार सो से पांसो इसापूर्व के आसपास का आपको देखने को मिलेगा इस दौरान ये लिखा गया इसमें कई प्रकार के एक मिथकों और किद्वन्तियों का वरणन किया गया है और इनी मिथकों और किद्वन्तियों में आपको देवी महात्मे नाम का एक चैप्टर देखने को मिल जाएगा देवी महात्में मारकंडे पुराण में इसमें शक्तिपंत के बारें बतायाएगा कि काफी ज्यादा चरम पे इस समय शक्तिपंत है एक अलग दार्शनिक महात्म है महिशाशुर मर्दनी जो है उस रूप में देवी की बड़ी पूजा हो रही है देवी ने महिशाशुर नाम के एक असुर का वद्ध कर दिया है उस तरीके की चीजों का यहां पर वर्णन देखने को मिलता है तो यहां पर हम थोड़ा सा पुराण को भी एक बार थोड़ा सा व्याख्या करने का प्रयास करेंगे आपके सामने कि पुराणों में शाक्तिजम जो है वो किस प्रकार से स्थित है पुराण का मतलब है पुराना बहुत प्राचीन उसी किताबों को हम पुरान कह देते हैं और पुरानों में ज्यादा तर जो शक्तिवाद है वो योगिनी शक्तिवाद है शाक्त में कई सारे अलग-अलग मतलब दो से तीन प्रकार के अभी मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा उसके डिवीजन्स हैं उन डिवीजन में शाक्तिवीजन में एक योगनी कॉल डिवीजन है कॉल का मतलब होता है कुल योगनी कुल का डिवीजन है जो शिव से संबंदित है सीधे तोर से तो शिव योगनियों के रक्षक के तोर पर दिखाये जाते हैं ठीक है शिव जो है वो योगनियों के रक्षक के तौर पर वरनित किये गए हैं पुराणों में, कई जगहों पर वरनित किये गए हैं, तो आप उसको देख सकते हैं, जैसे मारकंडे पुराण की बात हो रही है, अभी मैंने थोड़ी दे पहले आपको बताया था, ये एक ऐसा पुराण है, जिसम सब देवियों के हाथ में यह सब देवियों के हाथ में पूरी तरीके से पहुत सारे इस तरीके की चीज़े हमको मतलब जननी के तौर पर भी देखेंगे उसकी रक्षा करने के तौर पर भी देखेंगे मारकंडे पुराण में उसके वरणन किया गया और उसे नस्ट कर देने क जो होती है उनको मात्रिकाओं के तौर पर लिखा गया है योगनी स्वरूप यानि देवियों का योगनी स्वरूप है उसको मूर्ती के रूप में जब लाए गया तो मात्रिकाओं के तौर पर उनको कहा जा रहे हैं तो उस स्वरू का वरणन आपको देखने को मिलता है महा भागवत पुरान की बात करें तो इसमें काली जी के निवास का वरणन किया गया है महा भागवत पुरान में महा भागवत पुरान में काली जी के निवास का वरणन किया गया है बहुत विशाल नगर में काली रहती हैं उसमें चार प्रवेश्दार हैं चारों प्रवेश्दारों में सिंग बनाए गए हैं बीच में माता जो है वो सिंग पे सवार हो करके बैठी हैं चौसठ योगिनिया जो है वो उनकी सहचारी के तौर पर उनके पुरे महल के चारों रहें तो वो चौसठ योगिनिया हैं चौसठ योगिनियों का एक वरणन आपको महाभागवत पुरान में देखने को मिलेगा और इनी चौसठ योगिनियों पर पुरे नगर उस नगर जिसमें ये देवी रहती हैं काली उसकी रक्षा का पुरा भार है इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो कुछ वरणन हमको मत से पुरान में भी देखने को मिलता है मत से पुरान में अंधग दैत्य की कहानी दी गई है उसमें कहा जाता है कि अंधग दैत जो है वो एक बर महादेव और पारवती को एक साथ देखता है और उसके बाद उसके मन में कुंठा आती है और वो पारुति को प्राप्त करना चाता है हरन करने की इच्छा से उनके पास आता है तो इसमें महादेव और जो अंधक नाम का दैत है उसके साथ यूध होता है अंधक को दिविशक्तियां प्राप्त है वो जैसे जैसे टूटता गिरता जाता है वैसे वैसे रक्त गिरता रक्त बीच की कहानी अलग है रक्त बीच अलग कहानी है इसकी भी कहानी कुछ उसी तरीके से है जैसे टुकड़े होते जा रहे हैं वैसे ने अंधक बनते चले जा रहे हैं तो उन्हों ने विश्णू के का आवहन किया विश्णु ने फिर इसकारे में रक्षा करी उन्हों ने अपने शरीर के विभिन अंगों से विभिन देवियों की उत्पत्ति करी तो वहां पर भी देवी उत्पत्ति का महात्में वहां पर भी फिर देवी उत्पत्ति का महात्में जैसे तब विश्णु जी ने उनका उत्सरजन होना शुरू होता है तो कहने का मतलब यह है कि आपको मत्से पुराण में भी शक्ति के स्वरूप आपको देखने को मिल जाएंगे अन्य चीजें भी है पर है अगनी पुराण की बात करें अगनी पुराण की बात करें उसी में अगनिपुराण में एक अध्याय है जिसमें अस्टा अस्टक मात्रिकाओं का वरणन है अस्टा अस्टक मतलब आठ गुना आठ और आठ गुना आठ मतलब चौशट चौशट योगनियों का उल्लेख आपको अगनिपुराण में भी इस तरीके से देखने को मिलता है और ये सब आपको मालूमी है कि गुप्तकाल में काफी अच्छे development के तौर पर देखे जा सकते हैं सकंद पुराण में योगनियों के विभिन स्वरूप देखने को मिलते हैं जो काशी में प्रवेश करते हैं उनके साथ में शिव का वास है कालिका पुराण में 64 योगनी के मंदिरों का वरणन भी किया गया है तो ये उसके प्रमुक रिफरेंस के तौर पर है आपको भारत में चार जगों पर 64 योगनी मंदिर देखने को मिल जाएंगे उसमें से तो उनके स्थानों का वरणन कालिका पुरान में किया गया है देवी पूजन के साथ साथ योगनीयों की पूजा की भी बात इसकिता मतलब रक्त का योगनी की कथा जो है वरनित करी गई है कि केते हैं कि इसमें शर्भाना योगनियों का वरन किया गया है एक महाराजा है विद्याधर विद्याधर की कहानी इसमें लिखी गई है कि विद्याधर की बेटी हुआ करती थी उनको ये देवियां जो है वो आकाश में बड़ी तोते का सुरूप धारण करके कथानक को सुनते हैं उत्तम चरित्र कथानक है उत्तम चरित्र कथानक में एक नृत्यांगना है जिसका नाम है अंग सेना और एक राजकुमार है जिनका नाम है उत्तम चरित्र उनकी कथा का वरणन मिलता है इनको आपस में प्रेम हो जाता है तो तो ये अपनी शक्तियों का प्रयोग करके जो अंग सेना है ये एक योगिनी भी है तो अपनी शक्तियों का प्रयोग करके वो उत्तम चरित को अपने वर्ष में रखती हैं और उनके गले में धागा डाल देती हैं तो वो तोता बन जाते हैं और जब उनको साथ चाहिए होता ह तो वो धागा हटा देखते हैं फिर मानव बन जाता है तो ऐसे करके ये कथा आपको देखने को मिलती है जब जन जाती के तोर पर लोग हैं कहीं पर इस तरीके से की जहां पर वन ख्रेत्र इत्यादी हैं, वहां पर जो पूझा पाठ आज भी जहां पर लोग इस तरीके के पूझा पाठ करते हैं, एक संपरदाय है जो उसका बिलीव है इसमें, दूसरा जो है तांत्रिक या योगिक कॉल इसी को बोला जाता है, इसमें तंत्र मंत्र का न तो ये वाली है, न ये वाली है, बलकि ये वाली है, भक्ति उपासना के तोर पर अभी आपने देवी का, जो नो दिर्गा के रूप आपने देखे, जो आपने नवरात्री की पूझन किये, उसमें माता को भक्ति में तरीके से आपने पूझा है, यही तो किया है ना, तो तो इसके ये तीन संपरदाय आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, ये तीन संपरदाय आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, एक लोक संपरदाय है, आदिवासी संपरदाय के तोर पर इसको जाना सकता है, दूसरा तांसरिक योगिक संपरदाय है, सबसे उतक्रिष्ट और क तक्रिया आनी चाहिए, मतलब एक होता है ना कि हमने तो घर बैठे भगवान के स्तूति करी, और एक होता है कि हम वन में जाकर के स्तूति करे, वहाँ पर योग करा, वहाँ पर आवहन किया हमने देवी देपताओं का, तो दोनों में डिफरेंस है, तो वो उस तरीके की चीज ह ठीके, अब ज़र देखिए, इनके डिफरेंसेस को हम यहाँ पर जो टाइप से उसको थोड़ा साम और बताने का प्रयास करते हैं, समझाने का प्रयास करते हैं, जैसे सबसे पहले, अगर हम बात करें, लोक शाक्त की, लोक शाक्त यानि कि वो आदिवासी जो लोग हैं, जो जो तरीके हैं, वो सबसे पुराने तरीके हैं, लेकिन ये तरीका कब आया, इसका कोई ज्यान नहीं, ये है, क्योंकि इसके कोई लिखित प्रमाण नहीं है, मौखिक प्रमाण आपको मिलते हैं, reason because, कि इनका जो प्रपगेशन है, वो थोड़ा सा मौखिक है, इनकी पूजा उस पूजा अर्चना को बढ़ाती है, तो उसका कोई वैसा विधान नहीं, जो आपको कहीं पर साक्ष के तौर पर देखने को मिल जागा, इसलिए इसकी पत्ति जो है, उस पस्च नहीं है, तो अब ये पूजा करते किसकी हैं, किसी प्राचीन आदिवासी की, जो बहुत व लगा कि कोई प्राकृतिक पौधे हैं, पेड़ पौधे हैं, या पत्थर भी आपको इस्थानी देवी देवता के तौर पर देखने को मिल जाते हैं, तो देवता का रिप्रेजेंटेशन उसमें चलता है, कि ये पत्थर हमारे देवता है, मतलब वो देखने में आपको पत दोक्टर नहीं है, वो पूरा बिलीव करते हैं, अपनी आस्था पर पूरा उनको विश्वास है, और उनकी आस्था शक्ती पर है, शक्ती से वो शक्ती प्राप्त करके उनका विश्वास है कि तो तमाम प्रकार की बिमारियां हैं, वो उससे दूर हो सकते हैं, विमारियों क सुनने को मिली जाता है यह तो जब किसी को संतानोत पत्ति होती है इश्वर की क्रपा है तो जब कभी नहीं संतानोत पत्ति हो रही है तो उसके लिए के लिए हम देवी के उपास ना करना है यह सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी और यह आपने कहानियों में पुराने लोगों से अपने दादी-दादा से इस तरीके की चीज़ें सुनी होंगी कि इनमें कई सारे स्वरूप हैं देवी के जिनकी पूजा वो करते हैं काली की पूजा करते हैं चंडी की पूजा करते हैं मंसा की पूजा करते हैं शीतला माता की पूजा करते हैं सब के अलग-अलग रूप में पूजा करते हैं जैसे आगर आप देखेंगे तो काली की कर रहे हैं पावर ताकत प्राप्त करने के लिए चंडी की उपासना कर रहे हैं जैसे ज्यादा तर जब शिकार शिकार के लिए शिकारी विगरा जो है ना उस सब चीजों के लिए चंडी की उपासना कर रहे हैं हालाकि इसका दूसरा रूप दुस्ट संघारक के तौर पर भी मनसा देवी की उपासना करी जा रही है एक जैसे सर्पों की देवी के तौर पर उनका कुल जो है उसका सर्जन सर्पों से देखने को मिल रहा है शीतला माता की उपासना कर रहे हैं आप लोग आज भी देखेंगे कई सारे गाओं में आज भी शीतला माता की उपासना नीम के प हुआ करते थी दो चिज़ों के लिए तो चीजों के लिए कई जगहों पर कुल देवता ग्रानबेवता या ग्राम देवी के लुप में पूज़ा करी जारी है तो यह इसने वाले लोगों में कुछ परमपरागत पुजारी होते हैं या पुछ ओज़्ा प्रवत्ति के करने वाले जो लोग होते हैं वो इसके अलावा यह कई जगों पर हवन कुंड यग्यकुंड बना करके गहन तपस्या उपासना इन सब में लीन रहते हैं उनका उद्देश होता है कि हम देविश्य शक्ति प्राप्त करने के लिए उनकी उपासना कर रहे हैं तो वो यग्यकर् पहले जो मैंने आपको आदिवासी या फिर लोक जो कुल बताया था उससे अलग हट करके यह है उसमें आपको समय उत्पत्ति का नहीं मालूम था लेकिन इसकी उत्पत्ति का समय लगबग 6th century से 9th century के बीच में माना जाता है और 9th century से तो काफी जादा आगे फिर पास देखने को मिल जाते हैं तो यहां पर भी आपको तांत्री ग्रंथ की साथना देखने को मिलेंगी अब में बात यह है कि इन तंत्र और मंत्र की सहायता से इन तंत्र और मंत्र की सहायता से सिध्धियां प्राप्त की जा रही है और सिध्धियां प्राप्त करने में शरीर की विभिन मुद्राओं का योगदान है जो योग की मुद्राएं कहलाती है अलग-अलग मुद्रा में शरीर का योग और इस चीज को क्यों कहा जा रहा है कि वैदिक काल से फेले भी एदी चीज़ों की प्राक्टिस की जाती रही होगी इस चीज़ को क्यों कहा जा रहा है क्योंकि अभी मैंने आपको शुरुवात में मूर्तियां कुस दिखाई थी अगर आप देख पाए होंगे जैसे योग की आवस्थाएं होती है, वैसी आवस्थाएं दिखाई गई तो विबिन शारिरिक मुद्राओं का भ्यास उसमें किया जाता है किसी सिद्धी को प्राप्त करने के लिए, किसी तंत्र को प्राप्त करने के लिए तंत्र को किसी एक स्रीज के तौर पर दिखा जाता है किसी एक धागे के तौर पर दिखा जाता है जिसके कुछ सूत्र हैं सूत्र मतलब मंत्र हैं ठीके उनकी आधार पर दिखा जाता है इसमें कुंडलिनी योग ये जो है योग जो है वो सबसे महतो पूर्वण तत्व है जिसमें आप जो हमारा शरीर है शरीर में जो रीड की जो हड़ी होती है जो एक कुंडलित साप की तरह रेप्रेजेंट किया जाता है जिसमें सात बिंदु बताये जाते हैं एके करके छे बिंदूओं को पहले जागरत किया आता है, फिर अन्तिम सातवां चक्र जब जागरत होता है, तो परम शक्ती की प्राप्ति उसमें मानी जाती है कि है, तो इस प्रकार की जो चीजें हैं, वो कुंडलिनी योग का अभ्यास भी कराती है, कुंडलिनी योग की अलग-अलग शमताएं, तीन अलग-अलग प्रोसीजर्स हैं, ठीक है, इसमें तमाम प्रकार के अनुस्ठान और practices वगर आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है, तांत्रिक पूजा पाड भी आपको देखने को मिलेगा, शमछान भूमी की पूजा भी आपको देखने को मिलेगी ऐसे तमाम सारी चीजें और ब्रह्म है चेतन है आत्मा है इन सब चीजों की प्रक्टिसेज आपको करते हुए लोग दिखाई देंगे अब यही जो यही वाला जो यही वाला जो प्रकार है भही मैंने आपको तीन प्रकार बता है ना तीन प्रकार जो बता है इन तीन प्रकारों में जो यह है यह है और यह है यह वाला जो है जो बीच वाला जो सेकेंड पोर्शन मैंने आपको बता है तांत्रिक या योगिक जो स जो हैं इसी पर अथारित हैं तो अब हम थोड़ा सा अगर हम उनकी तरफ चलें थोड़ा सा 64 योगनी मंदिर के बारे में जानने का प्रयास करें जो आपके टॉपिक का मुख्यसा भी है तो ये आपको पूरे भारत में नवी सताब्दी से बारवी सताब्दी के बीच तमाम ज जो राजपूत राजवश है वो अलग-अलग देश के इस्सों में अपने अपने राजवश को बढ़ा रहे हैं यह यह 12-12 रत् संप्रदाएं हैं उनको भी संदक्षित करते हैं तो इसका आर्थ आप यह नहीं निकालेंगे कि यह जो राजा है जिन्हों ने इन मंदिरों के डवलेप्मेंट किया है वो उनकी आस्था सीधे तोर पर इस शाक्त संप्रदाय में रही होगी या नहीं रही होगी यह यह आपका उडिसा में है उडिसा में दूसरा आपको रानी पूर जारियाल मंदिर आपको देखने को मिलेगा चौंसथ योगनी मंदिर है यह भी आपको उडिसा में ही देखने को मिलेगा यह भी आपका उडिसा में है खजराहों में MP में MP खजराहों में आपको एक चौंस टेंपी में ही ग्वालियर में मुरैना जगा पड़ती है मुरैना ग्वालियर ठीक है ग्वालियर वहां पर मितावली या मितावली मितावली ये आपको एक चौसट योगनी मंदिर देखने को मिलेगा इन में से ज्यादा तर जो चौसट योगनी मंदिर है ये वृत्ताकार है छोटे बड़े आकार के हो सकते हैं वो एक अलग बात है पर ज्यादा तर ये वृत्ताकार मंदिर है जिसमें से ये एक ऐसा टैंपल है जो आपको ग्वालियर में देखने को मिलेगा मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करके भी आपको दिखा देता हूँ अगर आप इसे देखेंगे तो ऐसे लेगा जैसे भारत की संसद जो पुरानी वाली थी न वो भारत की पुरानी संसद की तरह इसका स्ट्रक्चर उसके पिलर्स, इंटर्नल पार्ट, सेंटर्ल पार्ट सब कुछ आपको वैसा देखने को मिलता है इसलिए कई जगहों पर यह कहा गया, कई जगहों पर इस चीज की व्याक्या करी गई और जब अभी नया संसद भवन बन रहा था तब भी इस चीज को लेकर के बहुत सारे लोगों ने चीज़ें कहीं बताई कि जो यह मंदिर है इसकी आरहार पर ही भारत का संसद बनाया गया था और इस वज़े से दूसरा संसद बनाया दना उचित नहीं है यह हिंदू धारवी आस्था के विपरित कारे भी हो सकता है परन्तु इसका कोई true relation नहीं देखने को मिलता उसका reason यह है कि अब आप सोचिए 1921 से 1927 के बीच में आपको संसद भवन भारत का बनते हुए दिखाई देता है और वो जो संसद भवन बनते हुए दिखाई देता है वो दिल्ली लूटियन्स की दिल्ली में बन रहा है और ब्रिटिशर्स जो हैं किसी भारती कला संस्कृति के आधार पर और उस समय तो ऐसा नहीं कि वह भारत छोड़ करके जाने वाले हो तो किसी भारती कला संस्कृति को प्रोपगेट करने का काम तो प्रिटिशनस ने नहीं किया है उन्होंने तो भारती कला संस्कृति को दबाने का ही काम किया है हम यह expectation तो करी नहीं सकते हैं कि किसी एक मंदिर क अधार पर वहां पर एक संसत्भवन का निर्मान किया गया होगा परन्तु इमारत जो है वो गोलाकार इमारत बनाई गई है जिसका structure पूरी तरीके से इस तरीके का देखने को मिलता है इसलिए यह काफी लोगों का कहना है कि पुराना जो संसत्भवन था वो इससे मैच करता है बट मैंने आपको यहां पर चारों के बारे में बताया अच्छा दूसरी बात यह कि इसमें जो 64 जो 64 योगिनी मंदिर है इन सभी मंदिरों में चारों तरफ आपको 64 अलग-अलग मंदिर जो हैं वो देखने को मिलेंगी जो इस पूरे प्रांत की रक्षा करने के लिए है जिनके बीच में आप देखेंगे कि जैसे इसकी बात करते हैं यहां पर देखिए यहां पर देखिए जो बीच वाला जो सेंटर पॉइंट आपको दिख रहा है इसमें बीच में शिव मंदिर है तो शक्ति के केंदर के तोर पर आपको यहां पर शिव भी देखने को मिलते ह ठीके तो ये इसका adoption उससे भी है और जितने भी प्रकार के मंदिर बने हैं जब आप मंदिरों की बात करते हैं तो आपके मंद में एक दिश्चा आता है कि बहुत कलात्मक हैं बहुत बड़े होंगे बहुत व्यापक होंगे तो ये बहुती सरल आर्किटेक्चर का example है लेकिन सुद्रन आर्किटेक्चरी आपको आपर देखने को मिलेगी तो ये भी एक बहुत इंपोर्टेंट चीज है कि अगर आप देखेंगे जैसे जो मितावली वाला या मितावली जो मुरैना में स्तित है ग्वालियर में वहाँ पर जो टैंपल है 64 योगनी मंदिर उस 64 योगनी तोर पर भी वहां के लोकल लोग जो है कर सो मंदिर के तोर पर जाने बहुते सिंपल आर्किटेक्चर का उधारन है यह बहूती साधरान ऑफिक्टर का उधारन है इसमें 65 अलग-अलग आले हैं जिसमें 64 में योगनिया है एक मिश्यूव है 64 योगनी की मूर्ती वहाँ पर हुआ करती थी, कुछ मूर्तियां वहाँ पर टूट गई है, तो ये चीज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, तीसरा जो स्वरूप है, अगर तीसरे स्वरूप की अगर हम बात करें, तो तीसरा स्वरूप जो है, वो भक्ती शाक्त सं प्रेम मही माता के स्वरूप को रिप्रेजन्ट करता है, इसमें शक्ति और वेदान्त का मिश्रण इस समय में आपको देखने को मिलेगा, अध्यात में भी है, वैदिक आध्यात में भी, और जो हम जो एक टू बिलीव होता है, माता है, भक्ती है, वो भाव आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा, और ये जो माता और ये जो भक्ती का स्वरूप आपको याँपर देखने को मिलेगा, इसमें खास बात ये है, कि इसको आध्युनिक समय के लोगों ने बहुत जादा अपनाया, बात के समय के मध्धिकालिन भारत से लेकर के आज तक लोगों इसको इसलिए इसको गैर संप्रदाइक शक्तिवाद के तोर पर भी जाना जाता है जिसको विवेकानन जी और उनके गुरु जी ने काफी प्रोपगेट भी किया माताकाली के उपासक हैं वो लेकिन वो माताकाली किसी में भेद नहीं करती और यही कारण है कि आप देखते हैं कि राम कृष्ण जी एक ऐसे व्यक्ति हैं जो सनातन और उनके शिष्ट से भी जिन्होंने सनातन को बहुत प्रमोट किया लेकिन दूसरे धर्म, दूसरा जो संप्रदाय है उसका उसको यह नहीं उसका प्रॉपगेशन किया कि वो खराब है सर्वधर्म संभाव वाली जो भावना है वो लेकर के चलने का काम इन लोगों ने किया है शाक्तवाद का जब हम अध्यान करते हैं, तो ये तो होगे तीन प्रकार के जो शाक्तवाद हैं, वो मैंने आपको बता दिया, इसका जब हम अध्यान करेंगे, इसके बारे में जब हम पढ़ेंगे, तो आपको बहुत सारे सोर्सेज, बहुत लंबा इतिहास है, मैंने भी लेकिन अगर आप देखेंगे तो इसको पांच अलग-अलग तरीकों से पढ़ा जा सकता है जसे पहले तो एतिहासिक सरविक्षन की बात करी है जैसे मैंने आपको शुरुवात में बताया कि इंडस वेली सिविलाइजेशन में आपने देखा कि तमाम प्रकार की मूर्तियां म मैंने कालिका पुराण का नाम लिखाया था उनमें चार प्रकार के जो मंदिर है वही चार प्रकार के मंदिर आपको यहां पर देखने को मिल रहे हैं इसके अलावा तमाम प्रकार की सिचुएशन और प्लेसेज जो हैं उसके आधार पर भी हमें शाक्त संप्रदाय पढ़न कि किसी एक खास प्रकार के बारे में पढ़ने जैसा ही होगा चौथे में आप देखेंगे शाक्त ग्रंथों का विशलेशन और अनुवाद शाक्त ग्रंथों का विशलेशन और अनुवाद आपको ये पहले में नहीं मिलेगा बलकि गुप्तकाल के बाद, गुप्तकाल या उसके बाद के समय में देखने को मिल जागा, तो उसके जो भी ग्रंथ हैं, उन ग्रंथों का अनुवाद करना, उसको पढ़ना, उसका विशलेशन करना, ये सब चीज़ों पर आदा रहे हैं, और जो तांत्रिक क्रिया विधी है और उससे समंदी जो साहित हैं, उसका अध्यान, ये एक अलग प्रकार का सेपरेट दृष्टिकोन होगा, जो हम शाक्तिवाद की अध्यान में इस्तिमाल करते हैं, अब अगर हम शाक्तिवाद को पढ़ी रहे हैं, तो जरा हमारे कुछ प्राचीन पीठ हैं, उन प्राचीन में देखने को मिलेगा, तो हिंदू टेक्स्ट हों, चाहे बधिस टेक्स्ट हों, चाहे तांत्रिक ग्रंत हों, इन सब में आपको जो प्राचीन पीठ हैं, वो प्राचीन पीठों के बारे में लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा, अब इसमें से एक स्थान जो है, इस पर पूरी तरीके से आश्वस्त हैं लोग कि ये कहां है लेकिन बाकी के जो तीन स्थान है इसको लेकर के अलग-अलग टेक्स्ट में अलग-अलग प्लेसेज का वरणन किया गया है जैसे ओडियाना के बारे में कुछ लोग कहते हैं कि ओडिशा या बंगाल के आसपास का हिस्सा और कुछ लोग का कहना है कि ये स्वात घाटी जो पाकिस्तान में वहां के ओडियाना प्रदेश से रेटेड है कुछ लोग इससे तिबबती प्रदेश के आसपास भी मानते हैं तो ये इसको लेकर के कंफ्यूजन है भी बट ये इतना कंफ्यूजन जरूर है कि प्लेस कहां है उत्राखंड में अल्मोडा जिला जो है वहां पर है भारत नेपाल सीमा के पास में जादातर लोग मानते हैं इसको लेकिन कई सारे लोग इसको अनेक्सेप्ट करते हैं और थोड़ा पश्यमुत्तर भारत की तरफ होने का इसका प्रमाण आपको देखने को मिलता है कालिक और ब्यास के आसपास का कहीं जगा पर हिस्सा है यह बट है अभी जित दिक्कत जालंधर को भी लेकर के बड़े कंफ्यूजन्स है जालंधर को लेकर के भी सपस्ट प्रमाण नहीं मिलते जालंधर पीट कहां पर है परंतु फिर भी माना जा सकता है कि पंजाब में स्थिद बेरहाल यह चार पीट है जिसमें से कामरूप वाला जो है यह बिल्कुल इसपस्ट है कि यह असम में है असम में आप लोगोंने कामाख्या देवी का नाम सुना होगा तो यह वही कामाख्या देवी का मंदिर है कहा जाता है कि शक्ती ने अलग-अलग समयों में अलग-अलग युगों में अलग-अलग स्वरूप धारण किया ठीक है आप देखेंगे कि जैसे कामाख्या देवी का जो मंदिर है वहाँ पर भी एक गुफा सी बनी हुई है निलाचल या कामगिरी परवद जो है वहाँ पर एक गुफा है उसमें सती के योनी परतीक जो है वहाँ पर एक पत्थर है तो वो आदिपीठ में से एक माना जाता है तो ये चार आदिपीठ हैं इन मेंसे यह कहा जाता है कि जो देवियां है, उन देवियों ने अलग-अलग समयों पे, अलग-अलग जगों पर अपने आपको प्रकट किया है, तो वो आधिपीठ के तौर पर जाने जाते हैं, इसलिए जो चार जगहें हैं, इन चार जगों को हम लोग चार आधिपीठ के तोर पर जानते है चार आधि पीठ ये चार आदि पीठ जो है वो आपके शाक्तिजम से रेलेटöst होगे इसके अलावा जब मावा पीठों की बात करते हैं तो 51 शक्ती पीठ है 51 शक्ती पीठ का जो है वो पॉरार कमा तो आपको शायद जारतर लोगों को पता होगा जो दक्ष प्रजापती हुआ करते थे सत्यूग में दक्ष प्रजापती जो थे उन्होंने एक यग्य कराया था उस यग्य में आपको मालूम है कि उन्होंने भगवान शिव को नहीं बुलाया था और उनकी जो पत्नी है सती वो दक्ष मानित करते हैं सभा के या जो उपस्थित गण हैं उनके सामने जो सती को बरदाश नहीं होता है और फिर अंतता जो जिस जहां पर वो हवन हो रहा था यग्यका उसी अग्णी में अपने आपको समाहित करके भस्म कर लेती हैं ये चीज शिव बरदाश नहीं कर पाते हैं और सत हैं तब आप देखेंगे कि भगवान विश्णू वो भगवान शिव जो पूरी तरीके से करुणा में जा चुके हैं जिसकी वज़ा से ब्रह्मांडिय विवस्था अविवस्था में बदल जा रही है उसको नियंतरित करने के लिए उनको करुणा से बाहर लाने का प्रयास करते हैं और उसके लिए वो अपने सुदर्शन से सती के अंदर प्रवेश कर जाते हैं और प्रवेश करके सती का जो शरीर है उसको अपने सुदर्शन से प्रथक करते हैं तो 51 खंड होते हैं शरीर के और वो 51 जगहों पर आकर के जहां पर गिरते हैं वहीं पर 51 पीठ बनती है तो यह यह जो कहानी है पौराणिक कहानी आपको मालूम है लेकिन उसमें से 40 ज्यादा तर जो शक्ति ज्यादा तर जो शक्ति के अंग जो है वो पूर्वी या पूर्वोत्तर भारत का जो हिस्सा है मतलब हम यह वाला जो हिस्सा कह सकते हैं इसमें ज्यादा तर गिरा तो इ यह PDF में प्रवाइड कर दूँगा तो आप देख ले ना इन जगों पर बनाए गए थीक है तो यह आपको एक तो 51 शक्ति पीट का भो गया इसी तरीके से 108 शक्ति पीट भी है 108 शक्ति पीट के अलग-अलग concept हैं अलग-अलग माननेताई हैं जैसे 108 जो संख्या है वो कुछ जियोतिशी आकणों के आधार पर रखी हुई दिखाई देती है जैसे 12 राशी जो होती है और जो 9 ग्रह है अगर आप उनका multiply कर देंगे तो वो 108 आजाएगा तो कुछ उससे related है कुछ लोग 36 प्रकार की देवियों और तीन पौराणिक उनके जो तीन पौराणिक शेत्र हैं उसका multiply भी अगर आप करेंगे तो उससे related भी आपको देखने को मिल जाएगा 108 की संख्या कुछ लोग जो चंद्रमा है उसके जो 27 27 जो इस्थान है चंद्रमा के जो 27 ग्रह है ज देवी श्रूब जो है आपको देखने को मिल जाते हैं तो 108 शक्ती और 51 शक्ती और 4 चार आदिशक्ती पीत हैं 157 शक्ती पीत हैं और 108 टोटल शक्ती पीत आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे जिन में से ज्यादतर कुछ कॉमनली भी आपको 51 शक्तिपीट और 108 शक्तिपीट में कुछ चीज़ें common भी दिखाई देती हैं उसका भी map मैंने आप लगा रखा है आप देख लिजेगा अंतता ये जो देवी देवताओं के बारे में आपने पढ़ा इन पर आधारित जरह कुछ तेवहार हैं आईए उन तेवहारों के बारे ला रह satisfaction है एक है देवी दुर्गा के जो नौरतार है उनको नौर रातों में हम उनकी उपास्ना असलीए नवरात्री कहलता है वैसे तो तीन प्रकार के मौसम मुलते हैं लेकिन भारत में आप देखेंगे चार प्रकार के मौसम आपको देखने को मिलेंगे और उसके एकॉर्डिंग जो है अलग-अलग नवरात्री भी देखने को मिलेंगे जैसे एक शारदी ये नवरात्री आपको देखने को मिलता है शारदी ये जो नवरात्री है वो अभी जो अक्टूबर और नॉम्बर का माह है सितंबर अक्टूबर को जो माह है उसमें आपको देखने को मिलता है पर उसके बाद एक बसंत वसंत की नौराथ्री भी आपको देखने को मिलेंगी, जो बसंत के समय में आपको देखने को मिलती है, मार्च अप्रेल में। माघ नौराथ्री ये थोड़ा सा जनवरी फर्वरी में रहती है, इसको बहुत सारे लोग नहीं मनाते हैं। कि जाधा तर अगर आप देखेंगे तो शार्दी यह नवरात्री सबस्जादा मनाय जाती एक इसके अलावा चैत्र के जो नवराते है जुनको तर नवरात्री के तोर पर देखते हैं, वह जाधा मनाय जाते हैं, जब उन्होंने महिशाशुर्ग का वद किया तो इसी उपलक्ष में मनाया जाता है कि महिशाशुर्ग का वद किया है उन्होंने उस रूप में पूजी जाने वाली जो दुरगाजी है उनकी उपासना होती है पूरवी भारत में आप देखेंगे दीपावली मनाते हैं वो वास्तविक रूप में लक्षमी की पूजा के तोर पर है और दूसरा हम देखेंगे तो बुराई पर अच्छाई की जीत और भगवान राम की जीत जो रावन की उपर हुई है और वो वापस आते हैं अपने नगर उस विजय के बाद तो आप देखत जातर घरों में लक्षमी और गडश की पूजा होती है तो बेशिकली वो साक्त पूजा है बट उस रूप में मनाई जाती है आमबू बाची ये जून जुलाई में असम में गुहाटी में कामाख्या मंदिर में ही मनाई जाती है और इसका रिलेशन जो है वो बारिश के माह से और जो इस्त्रियों में जो मासिक धर में उसकी connectivity से है उसके संकेत के तोर पर उसको देखायाता है तो काफी वहाँ पर एकान्तवास का भी पालन करना पड़ता है पूजा के पारंपरिक कुछ विदिया और वो भी पालन करनी पड़ती है महिलाओं को बोनालू ये जुला या मिनाक्षी अंबकम ये मई अप्रेल में तमिलनाडु के मद्रवई प्रदेश में ये तिवहार मनाया जाता है आपको तो मालूम है कि मिनाक्षमी अंगम वहां पर मंदिर भी है भगवान सुंद्रेश्वर जो हैं शिव और मिनाक्षी का दिव्य विवाह हुआ उसी दिव ज्यान संगीत की देवी वाग देवी जो हैं सरसुती देवी जो हैं उनकी पूझाम्या पर कर रहे होते हैं तो ये हैं हमारे शक्तिवाद शक्तिवाद का ये बहुती छोटा सा प्रसारण था शक्तिवाद उतना ही बड़ा है जितनी बड़ी शक्ति है और जितना भी मैंने सकने का प्रयास किया, वो आपके सामने करने का प्रयास किया, बट आप इससे कितना सीखे हैं, आपको कितना समझ में आया है, शक्ति बाद जो है, कितना आपके लिए मन में स्पस्ट हुआ है, उसके प्रकार, उसका ओरीजन, उससे लिटेट टेमपल्स, वो सब शायद आपको समझ में आए होंगे उससे लिटेट्टे वहार अब मैं आपको यहां पर एक प्रशन दिखा रहा हूं जो प्रशन यूपी एससी में 2021 में पूछा गया है सीधे सीधे प्रशन है जरब देखे कुछ भी घुमा फिराकर केस में नहीं पूछा गया है मुरायना के समीप इस्थित चौंसट योगनी मंदिर के संदर में विल्खित कत्नों पर विचार की दिए या कचप घात राजवन्श के शासन काल में निर्मित एक वर्ताकार बंदिर है भारत में निर्मित एक मात्र व्रताकार बंदिर है इसका उध्डेश चित्र में वैश्न पूजा पध्द्यति को पृच्छान इसके डिजाइन से यहां लोगप्री धाना बनी कि अभारती संसत भवन के लिए प्रेणा सुरूत रहा था इनमें में से कौन सा कथन सही हैं एक दो, दो तीन, एक चार और दो तीनो चार इसका उत्तर लिखकर के आप हमें जरा कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके बताईए इसका सही उत्तर जानने के लिए आप हमारे टेलिग्राम से जुड़ जाईए जाते जाते मैं आपको फिर से बता दू कि प्रतिग्या प्लस बैच जो है इसको जरूर आप सब लोग जल्दी से जल्दी ग्रैप कर लीजे 2026 के लिए बैच जो है वो आज शाम 6 बजे से शुरू हो चुका है ठीक है विरत लाइब कोड का इस्तेमाल करना बिल्कुल ना भूलें दुनिया में कोई कोई भी कोड आपको बताए कि यह वाला कोड लगा लो आप यही कोड लगाओगे अगर आप मुझसे प्रेम करते हो तो विरत लाइब कोड आपको यहां पर यूज करना है इसके अलावा पी टू आई बैचेज दोहजार चबश के लिए 27 के लिए और 25 के लिए भी उपलब दें 25 के लिए बिल्कुल देर ना करें अभी तुरंट तुरंट के तुरंट आप इसमें अड्मीशन ले लिए कोड यहां पर भी आपको विरत लाइब ही यूज करना है मेरा कोड है लाइब क्लाशेस के लामप बहुत सारे इसमें फीचर्स हैं जो आपको यहां पर मिलने वाले है सबसे यूनिक फीचर के तौर पर दो फीचर मैं लिख दे रहा हूँ एक तो यहां पर वीकली क्लास टे करके fee refund ले जाएए और mains और interview के तयारी हम आपको initial कराएंगे अपने हाँ तो ये शांदार features आपको आपको देखने को भिलेंगे इस batch में इस lecture का PDF आप मुझसे प्राप्त कर सकते हैं हमारे telegram पर और socially अपनी बातों को share कर सकते हैं इस धर्म से लेटेड इस lectures लेटेड या फिर अगला कौन सा lecture चाहते हैं किस concept पर आप अगली के study चाहते हैं मुझे comment section में comment करके ज़रूर बताइएगा उस पर हम आपको अगली के study देने का पूर्ण प्रयास करेंगे आप हमसे जुड़ने के लिए हमारे telegram इंस्टाग्राम या फिर हमारी email ID या फिर facebook इत्यादी का इस्तेमाल कर सकते हैं आप सभी लोगों का समय शुब हो आप सब लोगों की जो आगामी परिक्षाएं हैं वो बहुत अच्छी सी तैयारी के साथ हो इनी शुब कामनाओं के साथ तन्यवाद हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IAS हिंदी